लबरेंस नमस्ते Gifts, Through Capistology क्या हम Capistology से यह देख सकते है कि किसी person को ठ потрясेनी आप टर लाइफ गिफ्ट ज्याना रिसेव होकी या वो ज्याना गिफ्ट देगा हो तो जब गिफ्ट की बात होती है गिफ्ट रिसेव की बात होती है तो देखेगा अगर native के birth chart में यह combination second, third, six and eleven मतलब अगर maximum planets two, three, six and eleven houses को signify करते हैं तो वो person now and then gives, receive ज्यादा करेगा maximum planet की बात करो अगर किसी के birth chart में maximum planets, second house, third house, six house and eleven house यह चारों houses को ज्यादा signify करते हुए दिखाई देते हैं तो conclusion पे आप आ सकते हो कि वो person अपनी life में अभी और बात में future में भी gifts को ज्यादा receive करेगा अब आपके में में सवाल आएगा क्या हम यह देख सकते हैं कि वो gifts ज्यादा देगा येस अब देखिए यह हमें हम से second हम से third हम से sixth और हम से जर्द ये सामने वाला परसन अब दिखिए उसका सेकंड मतलब एट उसका थर्ड मतलब नाइन्थ उसका सिक्स वन टो ट्री पोर फाइव सिक्स मतलब ट्वेल्थ एड उसका एलेवन्थ मतलब द्वेल्थ अग्यर किसी के बर्चार्ट में मैक्जीमम प्लैनेट्स पाइव, एट, नाइट एंड ट्वेल्थ हाउसेस को सिगनिफाइ करता है या करते हैं मैक्जीमम प्लैनेट्स तो मान लिजीए गा वो परसन ज्यादा तर देगा हो और अगर मान लिजीए यह दोन्नों टाइब के हाउसेस मिक्स्ट दिखते हैं, दोनों दिखते हैं, तो एबरेज हो जाएगा, उसको गिप्स मिलेगी भी, और वो गिप्स देगा भी. That's all about today. Thank you very much. Thank you very much and God bless you. Thank you.